स्वागत है आपका Vigyan vriksh पर, जो बीएससी के स्टूडेंट्स और एस्पायरिंग स्कॉलर्स के लिए ज्ञान और सफलता का एक अनोखा साथी है।
हेलो एवरीवन, Vigyan vriksh के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत। आपको पता है कि हमने फर्स्ट लेक्चर में कार्बोहाइड्रेट्स स्टार्ट किया था और हमने जाना था कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या है, एक एक बायो मॉलिक्यूल है। कार्बोहाइड्रेट्स क्या है, एक बायोमोलिक्यूल है। फिर हमने कार्बोहाइड्रेट्स की क्लासिकल डेफिनेशन के बारे में पढ़ा था। फिर उसके जो क्लासिकल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो जनरल फॉर्मूला था हमने वो देखा था। एंड हमने देखा था कि जो क्लासिकल डेफिनेशन है उसकी कुछ लिमिटेशंस थी, कुछ मॉलिक्यूल्स थे जो कि कार्बोहाइड्रेट्स की तरह एक्ट बिहेव कर रहे थे, लेकिन वो क्या थे, उस डेफिनेशन को फॉलो नहीं कर रहे थे या जो हमारे पास उस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कंडीशन थी उनको सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे थे। और कुछ मॉलिक्यूल जैसे कि हमारे पास फॉर्मेल्डिहाइड था, हमारे पास एसिटिक एसिड था, वो क्या थे, जो जनरल फॉर्मूला हमारे पास था क्लासिकल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग तो वो फिट थे कि वो कार्बोहाइड्रेट हो हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर उनकी हम केमिकल या जो उनका बिहेवियर था, जिस तरीके से वो बिहेव कर रहे थे, वो क्या था, कार्बोहाइड्रेट से अलग था, यानी कि वो कार्बोहाइड्रेट्स नहीं थे, ठीक है। फिर यहाँ पे ये जो लिमिटेशंस आई उनको क्या करने के लिए, उनको
बच्चों, लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आप ज्वाइन कर सकते हैं Vigyan vriksh के BSc semester and yearly courses को, जो डिज़ाइन किया गया है आपके यूनिवर्सिटी सिलेबस को ध्यान रखते हुए। और दोस्तों, साथ ही ये कोर्स बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और इसमें आपको मिलता है complete course in the form of video lectures, lecture notes, previous year question papers and mentorship. ये सब आपको मिलेगा Vigyan vriksh ऐप पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
फिर जो ये लिमिटेशंस आई उनको दूर करने के लिए एक मॉडर्न डेफिनेशन आई, जिसमें क्या बताया था कि जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो क्या है, पॉली पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन और पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइडिक ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो ये सब हमने कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन या फिर यू कह सकते हैं जनरल बातें हमने पढ़ी थी, उनके हमने कुछ यूजेस भी देखे थे। आज की क्लास में हम उनकी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। तो अगर हम कार्बोहाइड्रेट की क्लासिफिकेशन देखें तो जो हमने क्लासिफिकेशन पढ़नी है वो दो पढ़नी। First, on the basis of.
हाइड्रोलिसिस, कि जब हम Carbohydrate को हाइड्रोलाइज करते हैं तो वहाँ पे वो किस तरीके का बिहेवियर शो करते हैं, यानी कि जो Carbohydrates हैं हमारे पास वो हाइड्रोलिसिस करने के बाद कितने मॉलिक्यूल एज अ प्रोडक्ट वहाँ पे प्रोड्यूस करेंगे, उसके बेसिस पे क्या है हमारी जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन। फिर आती है हमारे पास सेकंड क्लासिफिकेशन, वो किसके बेसिस पे होगी, on the basis, on the basis of reducing nature, यानी कि जब हम हमारे पास जो Carbohydrates है उनको जब हम फेलिंग या फिर टोलेंस रिएजेंट के साथ जब उनकी हम रिएक्शन करवाते हैं तो वो उनको रिड्यूस करते हैं या रिड्यूस नहीं करते हैं, इसके बेसिस पे फिर फर्दर जो हमारे पास Carbohydrates हैं उनको क्लासिफाई किया गया। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारी फर्स्ट जो क्लासिफिकेशन है जो कि है ऑन द बेसिस ऑफ हमारे पास क्या है, on the basis of hydrolysis. ठीक है, किसके बेसिस पे है, on the basis of hydrolysis. Carbohydrates जो हैं हमारे पास उनको further on the basis of hydrolysis three categories में डिवाइड किया गया। अब वो तीन कौन से कैटेगरी, मोनोसेकेराइड्स, ओलिगोसेकेराइड्स एंड पॉलीसेकेराइड्स। यहाँ पे अब देखो जो हमारे पास तीन कैटेगरी है वो क्या है, मोनोसेकेराइड्स, ओलिगोसेकेराइड्स और हमारे पास क्या है, पॉलीसेकेराइड्स। अब देखो यहाँ पे कि हमारे पास यहाँ मोनो का मतलब क्या है, सिंगल और वी कैन से वन, और यहाँ ओलिगो का मतलब क्या है, few, and poly means many. यानी कि जब Carbohydrates को हम हाइड्रोलाइज करते हैं और अगर हमें प्रोडक्ट में सिर्फ एक सिंगल प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है, हाइड्रोलिसिस करने के बाद अगर प्रोडक्ट वहाँ पे वन है, उसका नंबर कितना है वन, तो उसे हम क्या बोलेंगे, मोनोसेकेराइड। वहीं अगर हम बात करें ओलिगोसेकेराइड्स की तो वहाँ टू टू टेन अगर हमारे पास नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं तो उन, वो जो हमारे पास Carbohydrates होंगे वो किस कैटेगरी में आएंगे, ओलिगोसेकेराइड्स में। फिर हमारे पास लास्ट कैटेगरी आती है पॉलीसेकेराइड्स, यानी कि अगर बहुत सारी यूनिट्स हमारे पास, बहुत सारी शुगर यूनिट्स वहाँ पे क्या हो रही है, जनरेट हो रही है हाइड्रोलिसिस के बाद, तो हम उसे क्या बोलेंगे, वो जो Carbohydrate वो क्या है, पॉलीसेकेराइड की कैटेगरी। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक एक करके हम इनको अगर पढ़ें यहाँ पे, तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, मोनोसेकेराइड। ठीक है, सबसे पहले हमारे पास यहाँ क्या है, मोनोसेकेराइड।
अब देखो देखो इनको हम क्या बोलते हैं, सिंपल शुगर्स भी बोलते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं, simple sugars. These are the simplest carbohydrates. इनमें हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास Carbohydrate होगा उसकी हम क्या करते हैं, हाइड्रोलिसिस। तो यहाँ हमें क्या मिलेगा, सिंगल शुगर मॉलिक्यूल। ठीक है, अब देखो, अब हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि हमने यहाँ देखा जब हमने मोनोसेकेराइड जो शुगर्स है उनकी जब हाइड्रोलिसिस कराई तो हमें क्या मिला, सिर्फ एक ही वहाँ पे हमें क्या मिलता है, प्रोडक्ट। ठीक है, there are about twenty monosaccharides which occur in nature. ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी मोनोसेकेराइड्स यहाँ पे ऐसे प्रेजेंट हैं जो कि नेचर में प्रेजेंट। अब इनका अगर जनरल फॉर्मूला हम देखें तो वो हमारे पास ये, और यहाँ पे जो एन है वो थ्री टू एट यानी थ्री से एट के बीच में यहाँ एन का नंबर क्या कर सकता है, वेरी कर सकता है। अब एग्जाम्पल अगर हम यहाँ देखें, एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें मोनोसेकेराइड के, तो ये क्या होते हैं, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, ये सब जो एग्जाम्पल्स हैं Carbohydrates के, ये कौन सी कैटेगरी में लाई करते हैं, मोनोसेकेराइड्स। ठीक है, इतना समझ आ गया कि जो मोनोसेकेराइड्स हैं वो क्या होंगे, ऐसे जो Carbohydrates जो हाइड्रोलिसिस पे हमें क्या देते हैं, सिर्फ एक ही प्रोडक्ट देंगे। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या है, ओलिगोसेकेराइड्स। अब ऐसी हमारे पास Carbohydrates हैं जो कि हाइड्रोलिसिस पे क्या देंगे हमें, हाइड्रोलिसिस पे हमें क्या दे रहे हैं, two to ten molecules of sugar. ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं two to ten molecules of monosaccharides. ठीक है, मोनोसेकेराइड। अब यहाँ अगर हम बात करें कि हमारे पास, अब जैसे हमने यहाँ पे क्या देखा कि जो प्रोडक्ट है वो वेरी कर सकता है टू टू टेन के बीच में। अब अगर हम यहाँ पे प्रोडक्ट आ रहे हैं टू, तो उनको क्या बोलेंगे, अगर थ्री आ रहे या फोर आ रहे या फाइव आ रहे तो उनके अकॉर्डिंग इनको भी जो हमारे पास ओलिगोसेकेराइड्स है उनको फर्दर क्लासीफाई किया है। जैसे कि अगर दो है हमारे पास तो हम क्या यूज करेंगे, डाई।
अगर तीन बन रहे हैं प्रोडक्ट तो हम क्या यूज करेंगे, ट्राई, और अगर हमारे पास फोर है तो टेट्रासेकेराइड हम क्या बोल देंगे उसे। ऐसे ही अगर फाइव है तो पेंटा, ऐसे ही हम क्या कर देंगे, इनकी नेमिंग कर देंगे। अब अगर हम बात करें सबसे पहले डाइसेकेराइड्स की, ठीक है, अब ये कौन से कार्बोहाइड्रेट्स होंगे, यानी कि जब हाइड्रोलिसिस होगी डाइसेकेराइड्स की तो हमें दो यूनिट ऑफ मोनो जो सैकेराइड्स हैं वो मिलेंगे। कितने यूनिट मिलेंगे यहाँ पे, टू यूनिट्स। डाई मीन्स टू, ठीक। अब देखो carbohydrates which upon hydrolysis give two molecules of the same और डिफरेंट मोनोसेकेराइड्स आर कॉल्ड डाइसेकेराइड्स। अब जैसे कि हमने यहाँ देखा कि मोनोसेकेराइड्स की दो यूनिट्स बन रही है, अब जो ये दो यूनिट्स यहाँ पे बनी ये सेम भी हो सकती हैं और ये डिफरेंट भी हो सकती हैं। अब अगर इसका एग्जाम्पल हम देखें तो हमारे पास सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज, ये सब जब क्या करते हैं, इनकी अगर हम यहाँ पे क्या करते हैं हाइड्रोलिसिस करते हैं तो ये दो हमें क्या देंगी, मोनोसेकेराइड यूनिट्स देंगे, ठीक है। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ट्राइसेकेराइड। सिक्सटी। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो हमारे पास यहाँ क्या है, रेफिनोज, ठीक है, हमारे पास क्या है, रेफिनोज। ये जब हाइड्रोलाइज होगा, इसकी हम क्या कर रहे हैं, बात करें, किसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, टेट्रासेकेराइड, ठीक है। अब यहाँ देखो टेट्रा मीन्स फोर, यानी कि फोर मोनोसेकेराइड जो यूनिट्स हैं वो क्या होंगी, प्रोड्यूस होंगी अपॉन हाइड्रोलिसिस। यानी कि जब हम टेट्रासेकेराइड, जो भी हमारे पास टेट्रासेकेराइड Carbohydrate होगा उसकी जब हम हाइड्रोलिसिस करवाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, चार यूनिट मोनोसेकेराइड्स की मिलेगी। ठीक है, अब देखो इसके अगर जनरल फॉर्मूले की बात करें तो वो क्या है, C fourteen H forty two और ओ ट्वेंटी वन। ये किसका है हमारे पास फॉर्मूला, स्टैचियोज का। और यहाँ पे जो ये हमारे पास जनरल फॉर्मूला था वो किसका था, रेफिनोज का। ठीक है, यहाँ देखो जब हमने स्टैचियोज की हाइड्रोलिसिस की तो हमें यहाँ से क्या मिलेगा, हमें एक यूनिट तो मिलेगी ग्लूकोज की, एक यूनिट हमें मिलेगी फ्रक्टोज की, प्लस में हमें दो यूनिट मिलेंगी किसकी, गैलेक्टोज की। ठीक है, अब हमें क्या मिली, एक यूनिट हमें ग्लूकोज की मिली, एक यूनिट हमें फ्रक्टोज की मिली और दो यूनिट हमें किसकी मिली, गैलेक सॉरी गैलेक्टोज की हमें यहाँ पे मिल गई। ये था हमारे पास टेट्रासेकेराइड। ठीक है, अब अगर हम बात करें पॉलीसेकेराइड्स की, जो थर्ड कैटेगरी है हमारे पास वो क्या है, पॉलीसेकेराइड। यानी कि जब कार्बोहाइड्रेट्स हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो a large number of monosaccharide molecules are produced. यानी कि जब हम इनकी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो बहुत सारे जो लार्ज नंबर ऑफ क्या होंगे, मोनोसेकेराइड यूनिट्स क्या होंगी, उनकी जनरेशन होगी। इनको ही हम क्या बोलेंगे, पॉलीसेकेराइड्स बोलेंगे। ठीक ठीक है, अब यहाँ पे एग्जांपल देखो, स्टार्च, सेल्यूलोज, ग्लाइकोजन, ये सब क्या है, पॉलीसेकेराइड्स की, पॉलीसेकेराइड्स के क्या है एग्जाम्पल। अब देखो, अब नेक्स्ट हमारे पास हमें ये दो टर्म्स जान लेते हैं कि हमारे पास क्या है, शुगर्स एंड यहाँ पे क्या है, नॉन शुगर्स। अब शुगर्स यहाँ पे क्या होंगे, all monosaccharides and oligosaccharides are crystalline solid that are soluble in water and taste sweet. यानी कि जितने भी मोनोसेकेराइड और जितने हमारे पास ओलिगोसेकेराइड्स हैं, ठीक है, ये क्या है, क्रिस्टलाइन सॉलिड है और ये क्या करते हैं, टेस्ट में स्वीट है। ठीक है, और ये इनकी एक खास प्रॉपर्टी है, वो क्या है कि ये सॉल्युबल है किसमें, वाटर के अंदर। क्या है, वाटर सॉल्युबल है। ठीक है, अब अगर हम बात करें यहाँ पे हमारे पास जो पॉलीसेकेराइड्स वो क्या है, एमोर्फस सॉलिड्स। ठीक है, हमारे पास जो मोनोसेकेराइड्स और ओलिगोसेकेराइड्स थे वो कैसे सॉलिड थे, क्रिस्टलाइन सॉलिड थे। लेकिन वहाँ हम बात करते हैं पॉलीसेकेराइड्स की, तो वो कैसे सॉलिड हैं, एमॉर्फस सॉलिड्स हैं, और ये क्या है, इनसॉल्युबल है वाटर के अंदर, ठीक है। तो जो हमारे पास पॉलीसेकेराइड्स हैं ये कैसे हैं, टेस्टलेस। अब जो हमारे पास फर्स्ट कैटेगरी थी जो क्या थी, स्वीट थी, सॉल्युबल थी वाटर के अंदर, और यहाँ पे कैसा स्ट्रक्चर था इनका, क्रिस्टलाइन सॉलिड का इनका स्ट्रक्चर था। इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम शुगर्स बोलेंगे। इनको हम क्या बोलेंगे, शुगर्स। वहीं अगर हम बात करें सेकंड कैटेगरी की, हमारे पास क्या है, जो सेकंड कैटेगरी है जो कि टेस्ट, टेस्टलेस है और एमॉर्फस सॉलिड्स है और इनसॉल्युबल है किसमें, वाटर। तो इनको हमने क्या कहा, ये है नॉन शुगर्स, ठीक है। ये दो टर्म्स थी हमारे पास, शुगर और नॉन शुगर। आगे जब हम दूसरी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे उसमें इन टर्म्स को हम यूज करें, ठीक है। फर्स्ट क्लासिफिकेशन हमने जब देखी तो उसमें हमने बेसिकली क्या देखा कि हमने हाइड्रोलिसिस की और हमारे पास कितनी यूनिट्स आ रही हैं प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में, उसके बेसिस पे हमने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया कार्बोहाइड्रेट्स को, मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड्स एंड पॉलीसेकेराइड। अब नेक्स्ट हमारे पास जो क्लासिफिकेशन है उस पे हम चलते हैं। अब ये जो क्लासिफिकेशन है किसके बेसिस पे है, on the basis of reducing nature. Reducing nature के बेसिस पे हमने क्या किया है, कार्बोहाइड्रेट्स को दो कैटेगरीज में क्लासिफाई किया। अब जो ये दो कैटेगरीज हैं क्या है, reducing sugars and non reducing sugars. नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसी शुगर्स जो क्या करे, रिड्यूस कर दे किसको, टोलेंस। हमारे पास टोलेंस रिएजेंट होगा, या हम क्या यूज करते हैं, फेलिंग्स सॉल्यूशन। इनको ये क्या कर दे, अगर ये इनको कर देती हैं रिड्यूस, तो यहाँ पे इनको क्या बोल देंगे हम, रिड्यूसिंग शुगर्स, यानी कि ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स जो हमारे पास टोलेंस रिएजेंट या फिर जो हमारे पास फेलिंग सॉल्यूशंस हैं, इनको अगर वो रिड्यूस कर देते हैं तो ये क्या हो जाएंगे, रिड्यूसिंग शुगर्स हो जाएंगे। लेकिन अगर ये रिड्यूस नहीं कर पाते हैं इनको, तो उनको हम नॉन रिड्यूसिंग शुगर की कैटेगरी में डाल देते। तो सेकेंड कैटेगरी हमारे पास क्या थी, नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स। एक एक करके हम इनको पढ़ते हैं। फर्स्ट हमारे पास क्या है, रिड्यूसिंग शुगर्स, यानी कि ऐसी शुगर्स जो क्या करती हैं, जो हमारे पास।
रिएजेंट्स हैं उनको ये क्या करेंगी, रिड्यूस, और खुद क्या हो जाएँगी, ऑक्सीडाइज। ठीक है, खुद ये क्या हो रही है, ऑक्सीडाइज। और जो रिएजेंट्स हैं हमारे पास, रिएजेंट्स हमारे पास कौन से हैं उनका भी नाम मैं लिख देती हूँ, फेलिंग सॉल्यूशन, और हमारे पास यहाँ क्या है, टोलेंस रिएजेंट। ठीक, इनको अगर हम यहाँ पे अगर कार्बोहाइड्रेट्स इनको क्या कर पा रही है, रिड्यूस कर पा रही है, तो ये क्या हो जाएगी, रिड्यूसिंग शुगर की कैटेगरी में इनको हम डाल देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जो रिड्यूसिंग शुगर है इनके क्या होती है, इनके पास फ्री, फ्री एल्डिहाइडिक और कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं, कीटोनिक और एल्डिहाइडिक ग्रुप्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से ये क्या कर पाते हैं, खुद को ऑक्सीडाइज कर लेते हैं और दूसरे को क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। ठीक है, अब ये जो दोनों हमारे पास सॉल्यूशंस या जो रिएजेंट ये क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, अब देखो एग्जाम्पल अगर हम देखें, हमारे पास क्या है, डी ग्लूकोज। ठीक है, अब देखो यहाँ क्या है, C H O C H two O H, ये क्या है हमारे पास, डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। यहाँ आप देखो कि ये जो हमारे पास फर्स्ट कार्बन पे है, तो ये क्या है हमारे पास, एल्डिहाइडिक ग्रुप। ये क्या है हमारे पास, फ्री एल्डिहाइड ग्रुप। ठीक है, अब जहाँ पे क्या है, एल्डिहाइड ग्रुप है, तो ये क्या करेगा, दोनों जो टोलेंस रिएजेंट है एंड जो हमारे पास फेलिंग सॉल्यूशन है, इन दोनों को ही क्या करेगा, रिड्यूस कर देगा। लेकिन अगर हमारे पास क्या है कि टॉनिक ग्रुप प्रेजेंट है फ्री, किसी शुगर में क्या प्रेजेंट है हमारे पास, कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है, जैसे कि ये हमारे पास क्या है, फ्रक्टोज, डी फ्रक्टोज का क्या है, स्ट्रक्चर। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास क्या है, कार्बोक्सिलिक सॉरी कीटोनिक ग्रुप यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है यहाँ पे, कीटोनिक ग्रुप। अब ये क्या करेगा, अगर हम यहाँ बात करें इसकी तो ये टोलेंस रिएजेंट को रिड्यूस नहीं करेगा। टोलेंस रिएजेंट को हम यूज कर सकते हैं किसके लिए, लैब में डिस्टिंग्विश करने के लिए कि हमारे पास जो अननोन कंपाउंड है उसमें एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है या फिर उसके अंदर क्या है, कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट, ठीक है। और ये अगर यहाँ हम फेलिंग सोल्यूशन के साथ इसका टेस्ट करें तो ये क्या करेगा, इसे रिड्यूस कर देगा, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कौन सा हमारे पास हम रिएजेंट यूज करें जिससे हम डिस्टिंग्विश कर सके किस किस के बीच में, एल्डिहाइड या फिर कीटोनिक ग्रुप के बीच में, तो वो कौन सा है, टोलेंस रिएजेंट, ठीक है। अब देखो हम पढ़ते हैं यहाँ क्या लिखा, all carbohydrates that have an aldehydic और ketonic group in the hemiacetal और hemiketal form and reduce Tollens reagent और Fehling solution are reducing carbohydrates, ठीक है। इनको हम क्या बोलेंगे, शुगर्स, ठीक है। All the monosaccharides whether aldoses और ketoses are reducing sugars. Reducing sugars are those in which these group are in the hemiacetal और हेमीकेटल फॉर्म। अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो हमारे पास क्या है, ग्लूकोज, लैक्टोज, माल्टोज, ये सब क्या है, रिड्यूसिंग शुगर्स के क्या है एग्जाम्पल। आई बात इतनी समझ। अब नेक्स्ट हमारे पास कौन सी कैटेगरी है, हमारे पास है नॉन रिड्यूसिंग शुगर। अभी तक हमने क्या पढ़ा, रिड्यूसिंग शुगर्स। अब हम क्या पढ़ेंगे, नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ ध्यान देना कि हमारे पास ये क्या करेंगी, do not reduce Tollens reagent और जो फेलिंग सॉल्यूशन है इनको ये क्या करेंगी, रिड्यूस नहीं कर पाएँगी। तो इनको हमने किस कैटेगरी में डाला, इनको हमने नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स की कैटेगरी में डाला। कौन से Carbohydrate, Carbohydrate जो कि जो रिएजेंट थे हमारे पास इनको क्या कर सके, रिड्यूस ना कर सके, ठीक है।
Non reducing sugars are those in which in which the two monosaccharides units are linked through their reducing centers. यानी कि जब हमने रिड्यूसिंग शुगर्स देखा था तो इनमें हमने क्या देखा था कि हमारे पास क्या थी, जो कीटोनिक और जो एल्डिहाइडिक ग्रुप था वो क्या था, फ्री था। लेकिन यहाँ पे जो दो मोनोसेकेराइड यूनिट्स अटैच्ड हैं एक दूसरे से, वो क्या है, उन्हीं जो साइट्स हैं या जो एल्डिहाइडिक या कीटोनिक ग्रुप है उनसे ही क्या है, अटैच्ड। ठीक है। Non reducing carbohydrates include all the polo polysaccharides. ठीक है, कौन से यहाँ पे अगर इनसे आपसे पूछ लिया जाए कि जो एग्जाम्पल अगर आप बताएँ कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स कौन सी होंगी, वो क्या होंगी, पॉलीसेकेराइड यूनिट्स। अब उसमें एग्जाम्पल क्या आ सकता है, स्टार्च, सेल्यूलोज, डेक्सट्रिन, ये सब क्या है इसके एग्जाम्पल। ठीक है, अब देखो ये थी हमारे पास, हमने यहाँ पे क्या देखा कि जो हमारे पास क्या है कार्बोहाइड्रेट्स की क्लासिफिकेशन। सेकंड क्लासिफिकेशन जिसमें हमने क्या देखा कि वो जो हमारे पास सॉल्यूशंस है, कौन से टॉलेंस और फेलिंग सॉल्यूशन के साथ वो किस तरीके का बिहेवियर शो कर रहे हैं, वो रिड्यूस कर पा रहे हैं या उन्हें रिड्यूस नहीं कर पा रहे, इस बेसिस पे हमने दो कैटेगरीज में उनको डिवाइड किया, first reducing sugar and second is non reducing sugar. अब आगे बढ़ते हैं, जब हमने मोनोसेकेराइड्स पढ़े थे उनकी भी फर्दर क्या है क्लासिफिकेशन। अब मोनोसेकेराइड्स में हमने देखा कि एल्डिहाइडिक और कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है, तो इस बेसिस पे हमने उनको डिवाइड किया है यहाँ पे एल्डोज और कीटोन्स में। ठीक है, हमने किसमें डिवाइड कर दिया, एल्डोज और कीटोन्स में। अब अगर बात करते हैं हम सबसे पहले एल्डोज की, यानी कि जिनके अंदर क्या प्रेजेंट हो, एल्डिहाइडिक ग्रुप। एल्डिहाइडिक ग्रुप जब प्रेजेंट हो तो वो क्या होंगे, aldose. Monosaccharides containing an aldehyde group are called aldoses. The aldehyde group is monovalent, therefore it is always present at end of the carbon chain, that is carbon 1। यानी कि जो हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप होगा वो कहाँ पे होगा, जो हमारे पास चेन होगी उसकी फर्स्ट जो कार्बन होगी उस पे क्या प्रेजेंट होगा, एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था जब हमने डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर देखा था, देखो यहाँ पे तो हमारे पास जो एल्डिहाइड ग्रुप है वो कौन सी पोजीशन पे है, फर्स्ट पोजीशन पे। तो ये क्या हुई हमारे पास, एल्डोज। अब अगर हम बात करते हैं कीटोज की, ठीक है, अब कौन सी मोनोसेकेराइड्स की जो सेकंड क्लासिफिकेशन, सेकंड क्लास है वो क्या है, कीटोसिस की। यानी कि यहाँ पे क्या होगा, कीटोन ग्रुप।
कीटोन ग्रुप क्या होगा यहाँ पे प्रेजेंट हो सकता। अब ये क्या है हमारे पास, डाइवेलेंट है, तो इनमें जो कीटोन ग्रुप होगा वो कार्बन चेन में कहीं भी प्रेजेंट हो सकता है। देखो, in all the natural occurring ketoses keto group is always present at the carbon atom next to the terminal carbon, that is at carbon 2। अब देखो हमने यहाँ पे क्या देखा था, डी फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर देखा, तो यहाँ पे फर्स्ट सेकंड, सेकंड नंबर पे क्या है, कीटो ग्रुप अटैच्ड, ठीक है। अब देखो ये थी हमारे पास कीटो, कीटोसिस क्या थी हमारे पास कैटेगरी थी। इसके एग्जाम्पल क्या है, कीटोट्राइओसिस, कीटोटेट्रोसिस, ये सब क्या है कीटोन्स के, कीटोसिस, कीटोसिस के क्या है एग्जाम्पल है। अब अगर लास्ट हम यहाँ पे देखें कि जो हमारे पास एल्डोसिस और कीटोसिस है उनको फर्दर क्लासिफाई किया है ट्रायोसिस, टेट्रोसिस, पेंटोसिस, हेक्सोसिस, हेप्टोसिस, इनके अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि इनके अंदर कितने carbon number present, carbon number present. अगर कार्बन नंबर क्या है 3 तो ट्रायोसिस, अगर 4 है तो टेट्रोसिस, अगर 5 है तो पेंटोसिस। ऐसे ही कितने इनके अंदर कार्बन नंबर प्रेजेंट है मॉलिक्यूल में, उसके अकॉर्डिंग हम इनको क्या कर देंगे, उनको इनकी नेमिंग कर देंगे। तो ये थी हमारे पास क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, जिसमें हमने सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट्स की क्लासिफिकेशन देखी, जो कि दो तरीके से हमने की थी, first on the basis of hydrolysis and second on the basis of reducing nature. उसके बाद जब हमने फर्स्ट में जो हमने मोनोहाइड्रेट्स, मोनोसेकेराइड्स हमने वहाँ पे जो पढ़े थे, उसकी भी फर्दर क्लासिफिकेशन की थी, किसके बेसिस पे, कि जो हमारे पास मोनोसेकेराइड्स प्रेजेंट है उनमें एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है या फिर उनके अंदर क्या है, कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट, ठीक है। तो इस बेसिस पे हमने कीटोसिस और जो एल्डोसिस थी वो कैटेगरीज को बनाया। तो ये थी हमारे पास क्लासिफिकेशन के बाद। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.